वैसे तो यार आजकल सभी लोग मोबाइल में टाइम देख लेते हैं या अलार्म लगा लेते हैं, लेकिन जो टेबल क्लॉक होती है वो रूम को अलग ही लुक देती है, एज वेल एज उसका जो अलार्म का साउंड होता है बहुत ही लाउड होता है। तो टेबल क्लॉक के सेगमेंट में मैंने मंगवाई है ये LED mirror clock जो अट्रैक्टिव सी दिखती है। इसे मंगवाए हुए मुझे लगभग 10-11 महीने हो चुके हैं, तब से मैंने इसे कबर्ड में रखा हुआ था और आज मुझे मौका लगा है इसे अनबॉक्स करने का। एक तो ये बॉक्स के इस साइड कुछ फंक्शन लिखे हुए हैं जो की फंक्शन है, और मेन जो डिटेल्ड फंक्शन है बॉक्स के यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो इस टेबल क्लॉक में दो टाइम मोड है, 12 आवर और 24 आवर्स वाला। रूम का ये टेम्परेचर बताता है, 2 लेवल ऑफ ल्यूमिनेंस सेटिंग है, मतलब बेसिकली ब्राइटनेस इसकी 2 लेवल की है। बाकी 8 into 6 night और इसकी ल्यूमिनेंस डिस्प्ले मेंशन की हुई है। अलार्म एंड स्नूज का फीचर है, पावर कंजप्शन लिखा हुआ है इसमें। उसके नीचे 3 AAA batteries के बिना ये आता है, क्योंकि इसके अंदर 3 AAA batteries से भी आप इसे चला सकते हैं। चलो इसके बाद बॉक्स के कंटेंट दिखा देते हैं आपको। तो बॉक्स के कंटेंट में 3 मेन थिंग्स दी हुई है। USB cable, manual जिसमें डिटेल्ड फीचर लिखे हुए हैं कि कैसे यूज़ करना है, और ये है अट्रैक्टिव से दिखने वाली LED mirror clock जिसकी डिस्प्ले मिरर टाइप वाली है। एक बार आपको ये मैनुअल दिखा देता हूँ जिसमें सब इंस्ट्रक्शंस के साथ डिटेल्ड फीचर लिखे हुए हैं जो आप पॉज करके आराम से देख सकते हैं। ये इस साइड है और दूसरी साइड चाइनीज़ लैंग्वेज में है, यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज में है। आप पॉज करके देख लेना सारे फीचर्स और इंस्ट्रक्शंस। तो क्लॉक के ऊपर की साइड कुछ बटन दिए गए हैं, mode, alarm, snooze, light up and down वाले। एंड बैक साइड में ये बैटरी कंपार्टमेंट है जिसमें 3 AAA battery डलेंगी, यानी आप बैटरी से चला सकते हैं इन्हें। और इसके अलावा ये पावर केबल लगाने के लिए है, यानी आप इसे बिजली से भी चला सकते हैं। लुक वाइज और बिल्ट वाइज वो बहुत ही बढ़िया लग रही है ये टेबल क्लॉक। तो सबसे पहले तो मैं इसमें 3 AAA batteries डालकर बैटरी से चलाकर दिखाऊंगा और इसकी सेटिंग करके दिखाऊंगा। उसके बाद मैं इसे पावर से भी चलाकर दिखाऊंगा USB cable के थ्रू। तो ये 3 AAA batteries मैं ले आया हूँ, इसको इसमें लगाते हैं। तो ये लग गई है बैटरी। बैटरी लगते ही इसने एक साउंड दिया और ये है इसका टाइम आ रहा है 000। इसमें एक चीज़ ये है कि बैटरी मोड पे ये 3 से 5 सेकंड बाद ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती है, मतलब टाइम मिरर की जो डिस्प्ले है वो ऑफ हो जाती है। आप उसे प्रेस करके ऐसे टाइम देख सकते हैं, जबकि हम अगर इसे पावर से चलाते हैं तो वो ऑन रहती है। तो इसे बाद में आपको पावर से चलाकर भी दिखाऊंगा। जैसे देखिए अभी ऑफ हो गई है इसकी डिस्प्ले। अगर ये पावर से होती है तो डिस्प्ले इसकी ऑफ नहीं होती, परमानेंट ऑन रहती है। इसके बाद मैं दिखा देता हूँ इसकी सेटिंग कैसे करेंगे टाइम की, बाकी इसके फीचर्स क्या क्या हैं। तो सेटिंग के लिए हमको मोड बटन को पहले तो इसको ऑन कर लिया यहाँ से, और मोड बटन को लॉन्ग प्रेस कर लिया।
तो मोड बटन को लॉन्ग प्रेस करते ही ये आवर की टाइमिंग्स दिखाने लग गया, जिसे हम अप एंड डाउन करके चेंज कर सकते हैं। तो अभी जैसे टाइम हो रहा है 4:20, तो इसमें मैं सेटिंग करता हूँ 4, और ये सिंगल क्लिक करते ही, प्रेस करते ही ये मिनट्स में चला जाएगा। अप करके, अप एंड डाउन करके मैं मिनट्स की टाइमिंग सेट करता हूँ 4:21। तो ये 4:21 मैंने सेट कर दिया है। नेक्स्ट सिंगल प्रेस करूँगा तो ये 24 आवर्स या 12 आवर्स मैंने सेट करना है ये बताएगा। तो मैं 12 आवर्स सेट करूँगा इसको। 24 आवर्स वाले मोड में जाकर अप एंड डाउन करना है, जिससे हम 12 आवर्स या 24 आवर्स मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। इस मोड के और भी फीचर्स दिखा देता हूँ। आप अगर इसको सिंगल प्रेस करते हैं, अगर ये बैटरी मोड में है तो ये ऑन दिखाएगा, यहाँ से डिस्प्ले ऑन कर देगा। डिस्प्ले ऑन तो ये किसी भी बटन से कर देगा। और एक और सिंगल प्रेस करते हैं तो रूम टेम्परेचर दिखाता है, जो कि 32 डिग्री सेल्सियस एक्चुअल में है अभी। और इसके बाद सिंगल प्रेस करते हैं तो ये इसे ऑफ कर देता है। मोड को 3 बार प्रेस करने पे जो ऑफ डिस्प्ले हो रहा है, ये नाइट मोड ऑफ है। तो इसके बाद आपको अलार्म बटन यूज़ करना बताते हैं। जब आप जैसे अलार्म बटन दबाएंगे तो अलार्म सेट हो गया, लेकिन अलार्म की टाइमिंग क्या सेट करनी है उसके लिए आपको उसको लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा। अब अगर मैं इसको लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो ये टाइमिंग दिखा रहा है अलार्म लगाने की। तो मैं अप करके, जैसे सपोज़ मैंने 6 बजे की टाइमिंग लगानी है और फिर सिंगल प्रेस किया तो मिनट में चला गया, और इससे मैं आगे करके 0 पे ले जाता हूँ। अभी 6 बजे की टाइमिंग लग गई है। अभी अलार्म के बाद ये आता है स्नूज़ टाइमिंग कितनी रखनी है, 5 मिनट रखनी है या 6 मिनट। इसे पीछे करोगे तो मैक्सिमम 60 मिनट तक ये स्नूज टाइमिंग दिखाता है। तो इसके बाद अलार्म को सिंगल प्रेस करने पे ये सेट हो गया अलार्म 6 बजे का, और अभी टाइम हो रहा है 4:27। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं, जो अलार्म बटन एक बार सिंगल प्रेस करते हैं तो जैसे ही अलार्म सेट हो गया, AL अब लिखा नहीं आ रहा, अलार्म ऑफ हो गया है, अब ये अलार्म ऑन हो गया है। और 6 बजे का हमने जैसे अलार्म सेट किया था तो वो चेक करना है तो लॉन्ग प्रेस करके देखिए ये 6 बजे का अलार्म सेट है। तो basically single press alarm on, single press alarm off. अगर आपने अलार्म सेट किया है तो अलार्म लगाते वक्त ध्यान रखना कि ये PM लिखा आ रहा है या AM लिखा आ रहा है। AM में कुछ लिखा नहीं आता, PM में देखिए ऐसे PM लिखा आता है, और वापस अगर हम जाते हैं तो AM में कुछ नहीं लिखा आता, इसका मतलब AM mode पे है ये। अब मैं आपको इसमें एक बार अलार्म सेट करके दिखा देता हूँ किस तरह से इसमें अलार्म बजता है। अब अगर जैसे 4:21 बजे हुए हैं तो मैं 4:22 का अलार्म लगाकर आपको अलार्म सुना के दिखा देता हूँ। इस टाइम मैं 4:22 का अलार्म सेट कर रहा हूँ, ये 4:22 हो गए। और अलार्म सेट करने के बाद ध्यान रखना कि ये आपने अलार्म बटन दबा दिया और ऊपर AL लिखा आ रहा है। तो कुछ इस तरह से अलार्म का साउंड बजना शुरू होता है। अगर हम इसे स्नूज़ नहीं करते या स्टॉप नहीं करते तो अलार्म की स्पीड बढ़नी शुरू हो जाती है।
अब जो इसमें अप बटन है, इसमें टाइमिंग सेट करने के अलावा इसे एक बार सिंगल प्रेस करेंगे तो ये डिस्प्ले लेवल 1 पे चली जाएगी, फिर करेंगे तो डिस्प्ले लेवल 2 पे चली जाएगी, यानी दो ब्राइटनेस सेटिंग दे रखी है ये। तो ये सब इसके की सेटिंग्स मोड थे कि कैसे कैसे इसको सेट करना है और इसके फीचर्स कैसे यूज़ करने हैं, सेटिंग कैसे करनी है। अब इसके बाद मैं USB cable लगाकर आपको पावर से चलाकर दिखाऊंगा इसकी बैटरी से निकाल कर। तो पावर के लिए मैं ये मोबाइल का अडेप्टर यूज़ कर रहा हूँ जिसमें मैं USB cable लगाऊंगा ये। तो ये मैंने पावर पे लगा लिया है और इसके बाद इसे लगाता हूँ। सिंस मैंने इसकी बैटरी निकाल दी है तो इसका टाइमिंग ऑफ मतलब 00 हो जाएगी, वापस रीसेट हो जाएगी, तो हमें वो भी सेट करनी पड़ेगी। ये मैंने लगाया, तो ये पावर मैं ऑन करता हूँ तो देखिए 00 आ रहा है, क्योंकि मैंने बैटरीज निकाल दी थी तो रीसेट हो गई है टाइमिंग इसकी। तो वहाँ टाइमिंग पावर पे लगाने के बाद दोबारा सेट करनी पड़ेगी। तो ये मैंने टाइमिंग सेट कर दी है। सिंस ये पावर से लगा हुआ है तो इसकी डिस्प्ले ऑफ नहीं होगी। अगर ये बैटरी से लगी होती है जैसे मैंने पहले बताया तो ये ऑफ हो जाती है। तो बाकी सब मैंने आपको बता दिया है। इसकी बिल्ट वाइज ये बहुत अच्छी लग रही है और मैंने इसे अमेज़ोन से मंगवाया था। I guess इस टाइम इसका प्राइस 500 के आसपास मिल जाना चाहिए। मैं तो जो इसका लिंक होगा मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, हम डिस्क्रिप्शन में जाके इसे चेक कर सकते हैं और वहाँ से बाय कर सकते हैं।